नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, har har Mahadev. श्रावण का महीना चल रहा है, ऐसे में हम व्रत रखते हैं, श्रावण की सोमवार रखते हैं और कितने सारे तो जो लोग हैं वो श्रावण में बहुत शुद्धता से रहते हैं और लहसुन प्याज भी वर्जित होता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि क्या चीज़ खाने से जो है हमारा व्रत वो भंग हो जाता है या व्रत जो है वो टूट जाता है। ऐसे बहुत सारे चीज़ है जी और बहुत सारे लोग हैं जिन्हें पता नहीं होता है कि हम व्रत में क्या खाएं क्या ना खाएं। और ऐसे में अनजाने में भूल से ही कोई जानबूझकर तो कोई गलती करता नहीं है इंसान, भूलवश ऐसा हो जाता है हमसे। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो जैसे हम श्रावण में सोमवार का व्रत रखते हैं या फिर किसी भी व्रत रखते हैं, कोई भी व्रत रखते हैं, किसी भी व्रत में हम एक दिन पहले से हमें शुद्धता का ध्यान रखना पड़ता है, चाहे वो कोई भी व्रत हो। तो हम इसमें क्या कर लेते हैं कि अरे कल फास्टिंग है, कल व्रत है, तो आज ये चीज़ खाने का मन कर रहा है तो हम ये खा लेते हैं। ऐसा नहीं कीजिएगा, ये बहुत ही गलत है। आप सुबह में जब जैसे आपको सोमवार का व्रत रखा है तो आपको रविवार को, रविवार को ही आपको अपने सर से स्नान करना है। बाल को धो लीजिए और बाल को धोकर स्नान करना है, क्योंकि पहले हमने क्या-क्या खाया है तो ऐसा होता है कि बाल में छूत रहता है, तो हमें बाल को अच्छे से धो लेना है। और उसके बाद जब हम खाना बनाएंगे तो खाना बनाने में आपको ध्यान रखना है कि तामसिक भोजन आपको नहीं करना है। जो नॉन वेजिटेरियन है, जो मांस मछली खाते हैं, वो रविवार को ना खाएं। और जो नहीं भी खाते हैं, तो जो नहीं खाते हैं वो गलती क्या कर लेते हैं, लहसुन प्याज डाली हुई सब्जी खा लेते हैं, या फिर जैसे हो गया मसूर का दाल, बैंगन, ये सब जो चीज़ें हैं ये तामसिक भोजन में आता है। तो ये चीज़ें आपको व्रत जिस दिन कर रहे हैं उसके पहले दिन भी नहीं खाना चाहिए। और इसमें आपको ध्यान रखना है, मसूर का दाल हो गया, बैंगन हो गया, लहसुन प्याज हो गया, और एक खेसारी का दाल होता है जो कि अब तो बहुत रेयर ही लोग खाते हैं, ये जल्दी मिलता भी नहीं है, तो ये तो नहीं खाते हैं। लेकिन मसूर की दाल अक्सर लोग खा लेते हैं।
मैं भी ऐसे मसूर का दाल का यूज़ करती हूँ, लेकिन व्रत में जैसे कि हमने कुछ व्रत रखा है या कुछ स्पेशल दिन है जिसमें हमें पूजा पाठ करना है तो मैं मसूर का दाल का उपयोग नहीं करती हूँ खाने में। तो इसमें आपको ध्यान रखना है, जो भी तामसिक जिसमें आता हो, तामसिक जो भी भोजन हो वो आप ना करें। बाहर की चीज़ें ना खाएं जिस दिन आपको व्रत अगले दिन करना हो उस दिन आपको बाहर की चीज़ें भी नहीं खानी चाहिए, क्योंकि बाहर की चीज़ें में उतना शुद्धता नहीं होती है, कैसे भी बन जाता है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि बाहर की चीज़ें नहीं खाना है। और हमने पिछले अभी वीडियो में पहले बताया है कि आपको क्या-क्या चीज़ नहीं खाना है, इसमें आपको ध्यान रखना होगा। और फिर खुद से रुद्राभिषेक कैसे करेंगे ये भी मेरे चैनल पे वीडियो पड़ी हुई है, ये जाकर आप देख लीजिएगा अगर आपको खुद से रुद्राभिषेक करनी हो तो। आशा करती हूँ आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।